हेलो एब्रिवन, आज की वीडियो में हम बनाएंगे ये तक्या, जैसे कि हमारे पुराने तक्या हो जाते हैं, अंदर का ये कपड़ा होता है, वो गंदा हो जाता है, रूई भी मारी एकदम ऐसे चिपक सी जाती है, इस तरह के तक्या को हम बड़ी ही असानी से घर पे बना सक करना है इसे, तो हम आज का वीडियो इसी पर बनाएंगे, तो जैसे ये तक्या है, इसको हमें यहां से खोल देना है, ये सिलाई है, खोल लेंगे, और खोलने के बाद इसकी सारी रूई हम निकाल लेंगे, तो यहां पर मैंने दूसरे पिलो की रूई निकाल ली है, तो कप्ड मिलते हैं तो यह सब टेखें नहीं है तो यह पहनने लाइक नहीं है किक्ट यह यहां से इसOOOO कर लेंगे viewpointवा की यह लिए要 करा क्पडा सुर्वा holistic अगर जो लिए मैंने यहां पर जॉइंट डाल लिया है इतने कपड़े का अंदर ही रहेगा तो इसमें जॉइंट भी हमारा लग सकता है अब हम तक्या का मेजर्मेंट लेंगे जिस भी साइस का आपको बनाना है जैसे आपका पुराना है तो पहले आप उसका माप ले ले तो यह हमारी पड़े को मैंने इसतरा सींगल रख लिया है अब यहां से हम लंबा लेंगे तो बाईस इंच है हमारा तो यहां से आधा-दा इंच हमें एकट्स लेना है दोनोंस इससी ले ले लेंगे 23-6 पर इस से हमारा पंद्रा इंच है यहां से 5-5-5 इंच ले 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 लिए कपड़े को मैंने डबल कर दिया है तो यहां से देखिए साड़े पंदरा इंच है और यहां से हमारा तेईस इंच है यह एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें कट कर लेना है कि मारे कि इस लाइक कर दीख यह एक्स्ट्रा ह कि रखेए इस तरह से रखका है तो अधा अब यहां से सिलाई लगाने है यहां से लगाएं कि अब ये प्लेस हैं यहांपर यहां पर को यहां से हमें इस तुड़ा से इसे फुला लिए तो मैंने पो झाली आए भूबर को बुज। अब यह प्लेस है यहां से रूई डालेंगे तो जैसे पुराने अब क्या हुद है mapping fluffy fluffy अग्र हो चुंन कें Data 10-4 ग कंदे दो चाहिक थोप लगंवाने अच्छ से और इस तरह से हमें सारी रूइ को ऐसे कर लेना और तो रूइ हमारी रेडी हो गी है अब यह स्पेस है यहां से हमें रूइ को फिल करना है तो यहां अच्छे से हमें यह कोर्णर है इन में डाल लेना है पहले तो इस तरह से सारी रूई हमें भर देनी है कि सारी रूई फिल कर दी है तो जैसे रूई फिल कर दी है तो इससे हमें इस तरह से पकड़ लेना है यहां पे इस तरह डंडे के साथ इसे थोड़ा पीतना है जैसे रूई हमारी चारो हो जाए कि इसके बाद अब यह स पेस है हमारा यहां पे हमें नीडल के साथ ही स tuna पड़ेगा हाथ से सiuना इस तरह से हमें ये पूरा complete कर देना है सिल के इस तरह से पूरा सिल दिया है अब last में हैं तो यहां पर हमें इस तरह दो-तिन note लगा लेने है जिससे ये खुले न ने तो दिक्कत हो जाएगी बाद में इस तरह से पक्का कर लेना है रेक्स्टर दागा कट कर लेंगे यहां पर यह मैंने स्पेस सिल दिया है अब फिस से हमें इसे थोड़ा इस तरह से पीटना है जिससे सारा हमारा बराबर हो जाएगा रूई इस तरह से पीटेंगे अब देखिए इस तरह आपके पास भी अगर पुराने तक्ये है जो ढप जुक है इसतरह रोई उसकी उसे आप इस तरह से नियाब एकक्तम बना सकते हैं घर पर ही ऐसे भी हमें साल में एक बार तक्ये के जो अंदर के कबर हैं उनको बदलना चाहिए क्यों कि उसमें किटानू हो जाते हैं द बार जुरूर चेंज करने चाहिए अपने इस तरह के तक ये जैसे पुराना कपड़ा लगा सकते हैं बैडशीट का हो जा अपना कोई अगले वीडियो में इसका कबर बनाना बताऊंगी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में